Hello and welcome to another episode of Shalu Simpleme recipes. और इस basoondi को बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में एक लीटर दूध लेंगे। दूध को बॉईल करेंगे, दूध को रिड्यूस करना है तो इसे पहले हाई फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे। जैसे ही दूध में उबाला आएगा गैस का फ्लेम धीमे कर देंगे और धीमे फ्लेम पे इसे ऐसे मिक्स करते हुए इसकी ओरिजिनल क्वांटिटी से इसे एक चौथाई कर लेंगे। यानी जैसे जैसे दूध गाढ़ा होता जाएगा ये थोड़ा कम हो जाएगा। इसे लगातार मिक्स करते रहेंगे ताकि ये तले में बैठे नहीं। ये देखिए दूध अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। तो इसे ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि जब ये ठंडा होगा ना तो थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। फ्लेवर के लिए मैं यहाँ दरदरी कुटी हुई इलायची डाल रही हूँ और एक चौथाई कप मिश्री डाल रही हूँ। मिश्री हेल्दी ऑप्शन है इसलिए मैं मिश्री का यूज कर रही हूँ। यहाँ पे अगर आप चाहें तो चीनी का भी यूज कर सकते हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद दूध को थोड़ा देर के लिए और बॉयल कर लेंगे ताकि जो मिश्री है वो अच्छे से गल जाए। और ये देखिए मिश्री अच्छे से गल चुकी है तो गैस को ऑफ कर लेंगे और इसे कंप्लीट ठंडा कर लेंगे। यहाँ मैंने दो custard apple लिया है जिसे सीताफल भी कहा जाता है। वेट में मेजर करें तो यह 500 ग्राम है। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद इसके पल्प को निकालेंगे। तो इसके पल्प को निकालने के लिए एक बॉल लेंगे, उसके ऊपर एक स्टेनर लगाएंगे। स्टेनर पे अगर इसके पल्प को निकालते हैं ना तो अच्छे से बीज अलग हो जाएंगे और पल्प भी अलग हो जाएंगे। तो इसे ऐसे तोड़ लेंगे और तोड़ने के बाद इसके पल्प को ऐसे स्पून की हेल्प से निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैंने इसे मैश किया इसके बीज अलग हो गए हैं और इसके बीज को ऐसे निकाल लेंगे बाहर। ऐसे ही करके दूसरे custard apple को भी तोड़ के ऐसे ही इसके पल्प को भी निकाल के बाहर कर लेंगे। इस custard apple की basoondi बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं ये custard apple. बस इस बात का ध्यान रखना चाहिए इस basoondi को बनाने के लिए कि जो custard apple का हम यूज कर रहे हैं वो अच्छे से पका हुआ होना चाहिए। बहुत ही कम टाइम में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी basoondi बन के रेडी होती है इस custard apple से। और आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये बीज निकलते जा रहे हैं। तो ऐसे स्टेनर पे निकालेंगे ना तो ये जल्दी से निकल जाएंगे, कोई झंझट कोई मेहनत नहीं लगेगा इसके बीज को निकालने के लिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे बीज होते हैं। इसलिए तो मैंने दोनों custard apple के पल्प को निकाल लिया है और आप देख सकते हैं इतने सारे पल्प निकल के रेडी हुए हैं दो custard apple से। तो इसे अच्छे से मैश करते हुए मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद जो हमने दूध को ठंडा होने के लिए रखा था उसमें इसे मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं दूध ठंडा होने के बाद कितना गाढ़ा हो चुका है। तो इसे मिक्स कर लेंगे ऐसे। और मिक्स करने के बाद अगर आप चाहें तो इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें या फिर तुरंत इसे सर्व कर सकते हैं। तो इसे सर्व करने के बाद थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के कतरन से इसके ऊपर मैं गार्निशिंग कर दूंगी। custard apple अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी फ्रूट्स है जो कि सीजनल होता है, सीजन में ही मिलता है और इससे बनी हुई basoondi बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।